तो आज हम जाने वाले हैं Lucknow to Kanpur via car. तो आज मैं आपको Ganga Barrage दिखाने वाली हूँ। तो चलिए Ganga Barrage देखने के लिए सफ़र को शुरू करना पड़ेगा। चलिए शुरू कर लेते हैं आज का ये सफ़र।
हम रिंग रोड होते हुए आ चुके हैं अवध चौराहे पर। यहाँ से अगर आप अवध चौराहे से हो तो आपको पड़ जाएगा Alambagh metro station. Right side में हमें मिलने वाला है कृष्णा नगर मेट्रो स्टेशन। यहाँ से अगर आप देख सकते हो एक ग्रीन बोर्ड दिख रहा है जिस जो हमें ये इंडिकेट कर रहा है कि आपको यहाँ पर लेफ्ट साइड में मिलने वाला है, सॉरी राइट साइड में आपको मिलने वाला है आपका एयरपोर्ट और बिट्ठू। अगर हम लेफ्ट साइड जाएंगे तो हमें मिल जाएगा चारबाग। यहीं से आप देख सकते हैं कि यहाँ से आपको मेट्रो लाइन जाते हुए दिख जाती है, जहाँ से मेट्रो होते हुए गुजरती है। यहाँ पे हमें सामने दिख रहा है मान्यवर काशीराम स्मारक। यहाँ से अगर आप अंदर की तरफ एंटर लोगे तो काफी अंदर जाके आपको जो काशीराम पार्क है वो मिल जाता है। तो अब हमने राइट में टर्न ले लिया है। यहाँ से अब हमें कोई भी टर्न नहीं लेना है, यहाँ से हमें बस स्ट्रेट चलते जाना है। तो अब हम आ चुके हैं अमौसी यानी कि चौधरी चरण सिंह। पहले इस एयरपोर्ट का नाम अमौसी एयरपोर्ट था, बट बाद में इसे बदल के चौधरी चरण सिंह एयरपोर्ट रख दिया गया है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं जहाँ से आपको ये ब्लू बोर्ड दिख रहा है, उसके साथ ही लगी हुई जो आपकी एक आपको एक टीन की चादर दिख रही है। यहाँ से जहां तक आपको ये टीन की चादर मिले आप समझ जाइएगा वहां तक आपका ये चौधरी चरण सिंह हवाई अड्डा है। तो मिल जाता है बांगरमऊ और कन्नौज बीच में, Kanpur और लखनऊ के बीच में भी आपका ये पड़ जाता है।
तो यहाँ पर अब हम आ चुके हैं National Highway Authority of India, welcome to Nawabganj. तो यहाँ पे ये हमें नवाबगंज का जो टोल प्लाजा है वहाँ पे आ चुके हैं। लखनऊ और Kanpur के बीच में आपको सिर्फ एक टोल प्लाजा मिलता है जो है आपके नवाबगंज में। तो यहाँ से हम Shuklaganj और ना ही उन्नाव से होते हुए जा रहे हैं Ganga Barrage की तरफ। यहाँ से हम हाईवे से होते हुए ही Trans City Ganga तक आ चुके हैं, क्योंकि अगर हम उन्नाव या Shuklaganj से होकर आते तो रास्ते में हमें यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा ट्रैफिक मिलने वाला था, जिसके चक्कर में हमारा बहुत ही ज़्यादा टाइम वेस्ट होता। तो यहाँ से हम हाईवे पर आज से होते हुए यहाँ पर आ चुके हैं। तो यहीं पे ही आपके Ganga Barrage वाले रोड पे बहुत सारे अमरूद की दुकानें मिल जाएंगे। यहाँ के अगर आप Kanpur आए और अगर आपने Kanpur का अमरूद नहीं खाया तो आपने कुछ भी नहीं खाया। आप किसी से कहीं भी पूछ सकते हैं, Kanpur के अमरूद की बात ही अलग है। तो चलिए मैं लेती हूँ Kanpur के इस अमरूद का टेस्ट। आप देखिए अब शुरू हो चुका है आपका ये Ganga Barrage. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जहां से ये Ganga Barrage स्टार्ट होता है, यानी कि जो Ganga Barrage का जो मेन साइन है वो है ब्लू। जहां से आपको ये ब्लू कलर दिखने लगे आप समझ जाइएगा कि Ganga Barrage जो लव बैराज है वो यहाँ से शुरू हो चुका है। ये जो Ganga Barrage है ना, ये गंगा नदी के ऊपर से होते हुए बना हुआ है। तो चलिए बाकी का वीडियो जो है मैं वो कल शूट करूंगी, क्योंकि अब मुझे घर जाना है।
फाइनली आज हम यहाँ पे Ganga Barrage में आ चुके हैं जो Kanpur के बिठूर में बना हुआ है। तो अगर आप Kanpur से लखनऊ या Ganga Barrage होते हुए जा रहे हैं तो एक बार ज़रूर यहाँ पर विजिट कर विजिट करिए। तो मैं आपको ये व्यू दिखाती हूँ यहाँ का। ये आप देख सकते हैं, ये काफ़ी लंबा बना हुआ है, कई किलोमीटर में बना हुआ है। एक बार आप यहाँ पे विजिट कर सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं।
Luv Kush Barrage ये Kanpur के आजाद नगर में है, जहां पे आपको यहीं से लगा हुआ आपको इस Ganga Barrage के पास आपको एक पुलिस चौकी भी मिल जाता है, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है लोग यहाँ पर सुसाइड करने आते हैं या बहुत सारे लोग होते हैं जो डूब भी जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे आपको डेथ पॉइंट्स भी देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो गंगा जी की वेव्स है वो कितनी सुंदर लग रही है यहाँ पर। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हो जो व्यू है वो काफी सुंदर दिख रहा है। बाकी आप देख सकते हो पता नहीं लोग क्यों कूड़ा फेंक देते हैं गंगा जी में। अरे यार कूड़ा फेंकना है तो कूड़े पे जाके फेंको, ये गंगा जी में कूड़ा फेंकने का क्या तरीका हुआ।
जो मुझे सबसे बेस्ट थिंग यहाँ की लगी, जो मैंने बेस्ट थिंग यहाँ पे कैप्चर की थी, वो था ये sunset. शाम के पाँच बज रहे थे, फॉगी था चारों तरफ, इतना ज़्यादा फॉग था क्योंकि यहाँ पे ठंड का टाइम है, और लेकिन जो व्यू था शाम का वो बहुत ही खूबसूरत था। बाकी आप दूर से देख सकते हैं, लोग आपको बोटिंग करते हुए भी यहाँ पे दिख जाएंगे। चारों तरफ से आपको फॉग यानी कि सफेद चादर जैसा दिख रहा है। यहाँ पर आपको बहुत सारे मंकी भी देखने को मिल जाएंगे। शाम को यहाँ पर आपको बहुत सारे लोग वॉक करते हुए मिल जाएंगे, रन करते हुए मिल जाएंगे। आपको फूड स्टॉल भी यहाँ पे काफी देखने को मिल जाते हैं। लोग यहाँ पर अपने फ्रेंड्स सर्किल फैमिली के साथ सेल्फी लेते हुए यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। तो अब हम आ चुके हैं डॉल्फिन हाउस में। तो ये देख सकते हैं Luv Kush Barrage यहाँ से स्टार्ट हो चुका है। I love kanpur, ये यहाँ का selfie point है। आपने थंबनेल पर भी देखा होगा, मैंने यहीं की फोटो लगाई हुई है। तो ये आप देख सकते हैं जो स्ट्रेट रोड है ये बहुत ही दूर तक जाती है। ये जो Ganga Barrage है ना छह सौ इक्कीस मीटर में बना हुआ है। इसकी जो बनने की शुरुआत है वो उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी और दो हज़ार में मई में इसे लोगों के लिए खोल दिया गया था। तो ये आप देख सकते हो, जो आप ये पॉइंट देख रहे हैं इसे ही कहते हैं death point. तो अगर आप Ganga Barrage घूमने जाएं तो प्लीज नीचे की तरफ ना ही जाएं और ना ही अपने बच्चों को जाने दें। तो ये आप गंगा की वेव्स को जाते हुए देख सकते हैं। ये वेव्स काफी दूर तक आपको देखने को मिल जाए। फॉग की जो चादर है आप कह सकते हो पूरा वाइट वाइट आपको दिख रहा है। तो यहाँ पे आ चुके हैं हम चौकी Atal Ghat थाना कोहना। तो अगर आपको याद होगा कुछ दिन पहले एक इंसिडेंट हुआ था जहाँ पे हमारे जो मोदी जी गए थे वो स्टेयर्स पे चढ़ते वक्त गिर गए थे। तो ये वही घाट है Atal Ghat जहाँ पे मोदी जी आए थे भाषण देने। ये जो Ganga Barrage है ना इसको बनाने में लगभग तीन सौ तीन करोड़ रुपए लगे हुए थे। और ये जो Ganga Barrage है इसमें कम से कम चार जो हाईवे एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं और ये जो सबसे मेन कनेक्ट है ये एन एच नाइन्टी वन पर कनेक्ट होता है। इस Atal Ghat में लोग शाम को वॉक करने आते हैं, फैमिली फ्रेंड्स के साथ आते हैं, अपने बच्चों को घुमाने आते हैं। साथ ही साथ आपको यहाँ पे साइड में आपको यहाँ पे गंगा नदी में बहुत सारे लोग आप देख सकते हैं यहाँ पे बोटिंग करते हुए देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे सिक्योरिटी के लिए काफ़ी लोग भी यहाँ पे रहते हैं जो गवर्नमेंट की तरफ से रहते हैं, क्योंकि बहुत बार ऐसा है अगर कोई डूब रहा है तो उन्हें बचाने के लिए भी यहाँ पे सेफ्टी के लिए आप देख सकते हैं जो ऑरेंज कलर के आपको देख रहे हैं ये जैकेट्स हैं।
तो चलिए, कैसा लगा आपको मेरा आज का ये Ganga Barrage का वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छा लगा हो इसे लाइक शेयर करना तो बिल्कुल भी ना भूलिएगा, और अगर चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन पे क्लिक करिएगा ताकि आने वाले सारे नए वीडियो के Akanksha The Xplorer के जो वीडियो है ना सबसे पहले आपको मिल जाएं। तो देखिए ये प्यारा सा व्यू। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, enjoy the winter.